हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, एकदम बढ़िया। आज की वीडियो आपके लिए लेकर आई हूँ आई studyiq एजुकेशन से, और ये वीडियो बेसिकली है on imran khan offers help to India in the fight against covid 19। अच्छा, ये वीडियो uh, काफ़ी अच्छी होने वाली है यकीनन, क्योंकि पॉजिटिविटी इसमें दिखाई जाएगी डेफिनेटली। तो वीडियो को चलकर देख लेते हैं और फिर उसके बाद बात करते हैं। So let's start.
नमस्कार दोस्तों, पिछले चार दिन से आप देख रहे होंगे देश के अंदर नए कोरोना के मामले करीब तीन लाख से भी ज्यादा देखने को मिल रहे हैं। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं, जो लेटेस्ट आंकड़ा आया है उसमें बताया जा रहा है कि पिछले चौबीस घंटे के अंदर साढ़े तीन लाख नए केसेस सामने आए हैं, जो कि पूरे विश्व में इस समय सबसे ज्यादा है। और इसी को देखते हुए भारत की तरफ से हमारे जो एस जयशंकर साहब हैं, उन्होंने अपील भी किया विश्व से कि अगर आप सपोर्ट कर सकते हो किसी प्रकार की, चाहे ऑक्सीजन। और जब हम ऑक्सीजन की बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा, स्पेशली यहां पर जो ऑक्सीजन टैंकर्स वगैरह हैं, क्योंकि प्रोडक्शन तो है हमारे देश में, उतनी बड़ी दिक्कत नहीं है प्रोडक्शन की, लेकिन प्रॉब्लम यहां पर ट्रांसपोर्टेशन की है, लॉजिस्टिक्स की है। और इसीलिए आप देख रहे होंगे यहां पर एयरक्राफ्ट वगैरह के द्वारा जो एम्प्टी टैंकर्स हैं उसको तुरंत एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाया जा रहा है। तो यहां पर इसी को देखते हुए बहुत सारे देशों ने मदद की कोशिश भी की है और यहां पर अ, सिंगापुर हो गया, कई देशों ने यहां पर कहा है कि हम यहां पर मदद करने के लिए तैयार हैं। लेकिन आप देख सकते हो जो हमारा पड़ोसी देश है उनकी तरफ से एक गुडविल जेस्चर दिखाया गया है और यहां पर लगातार ट्रेंडिंग कर रहा था, लोग सपोर्ट में आ गए थे pakistan के अंदर। ह्यूमैनिटी फर्स्ट, यहां पर अपील किया जा रहा था सिटीजन्स के द्वारा imran khan को कि आप भारत की समय मदद करिए, और इस तरह की चीजें आ रही थी। और ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि एक तरफ आप देखिए जो अपने आप को अलाई कहता है यूएस जो हो गया, वो यहां पर वैक्सीन के लिए रॉ मटेरियल के लिए पूरी तरह से प्रतिबंध लगा रखा है, उसको अलाउ नहीं कर रहा है। लेकिन दूसरी तरफ यहां पर और कई सारे ऐसे देश हैं जो कि भारत को सपोर्ट करने के लिए तैयार हैं। तो इसके बारे में और डिटेल से जानेंगे कि एग्जैक्टली pakistan की तरफ से क्या-क्या हुआ पिछले एक दो दिन में, काफी कुछ जानने को मिलेगा। और साथ में मैं आपको यह भी बता दूं कि भारत की पिछले कुछ समय से अब पॉलिसी रही थी कि हम फॉरेन एड नहीं लेंगे, लेकिन यहां ये पॉलिसी एग्जैक्टली है क्या उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो, फॉलो कर सकते हैं ऑन इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता है यूपीएससी के एग्जाम्स आने वाले हैं, अगर आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो इस साल, अगले साल जब भी, तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको कॉम्प्रिहेंसिव वे में स्टैटिक, करंट, हर एक चीज एक जगह उपलब्ध करा दिया जाता है। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हो क्या रहा है। तो जिस तरह से भारत बैटल कर रहा है इस पूरे सेकेंड वेव को, इसकी वजह से बहुत सारे कई देशों के द्वारा यहां पर सपोर्ट लगातार देखने को मिल रहा है। जैसे कि यूरोपियन यूनियन ने यहां पर अपनी सॉलिडारिटी एक्सप्रेस की है। जो इमैनुअल मैक्रॉन है उन्होंने कहा है कि हम भारत के साथ खड़े हैं, किसी भी प्रकार की जरूरत है तो हम करने के लिए तैयार हैं। जो यूके के प्राइम मिनिस्टर हैं बोरिस जॉनसन, उनका कहना है कि हम यहां पर अ, कोशिश कर रहे हैं कि क्या-क्या मदद किया जा सकता है यूके के द्वारा। इनफैक्ट चाइनीज गवर्नमेंट ने भी कहा है कि हम अपने सपोर्ट को एक्सटेंड करेंगे, लेकिन यहां पर एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज आया और वो है pakistan के द्वारा, और स्पेशली pakistan जब मैं कहता हूं तो वहां के जो नागरिक हैं, जो सिटीजन्स हैं, वो पूरी तरह से आप कह सकते हो भारत के साथ आ गए। और क्योंकि ऑब्वियस सी बात है यहां पर ह्यूमैनिटी का जो पूरा मामला है उसको देखते हुए यहां पर पिछले क्या डिफरेंसेस रहे हैं क्या नहीं रहे हैं वो उतने मायने नहीं रखते। और यहां पर आप देख पाओगे कि सैटरडे को फाइनली जो उनकी फॉरेन ऑफिस है, pakistan के अंदर जो फॉरेन ऑफिस है, उन्होंने इसको लेकर सपोर्ट किया। और देखिए उन्होंने क्या कहा है यहां पर कि as a gesture of solidarity with the people of India, यहां पर pakistan ऑफर करेगा including ventilators, BPAP machine, digital x-ray machine, PPE जो किट हो गए या फिर अदर रिलेटेड आइटम्स। देखिए यहां पर मामला ये नहीं है कि कौन कितना सपोर्ट कर सकता है कितना नहीं कर सकता है, लेकिन एटलीस्ट यहां पर एक तरह का ह्यूमैनिटेरियन जेस्चर दिखाना ये मैं समझता हूं कि काफी अच्छी बात है और इसी के साथ हम सबको कहीं ना कहीं आगे बढ़ना चाहिए।
कौन कितना कर सकते हैं, बिल्कुल बिल्कुल।
और इसके अलावा वहां की जो फॉरेन ऑफिस है उन्होंने ये भी कहा कि हम ये जो पूरा पैंडेमिक चल रहा है जो कि पूरे विश्व में इस समय फैल रखा है और जगह-जगह आपने देखा होगा अलग-अलग, अ, तरीके से जो नया वेव है वो निकल कर आ रहा है। इनफैक्ट ऐसा नहीं है कि सिर्फ भारत के अंदर ही, इवन pakistan के अंदर अभी रिसेंट जो आंकड़े आ रहे हैं वो सबसे हाईएस्ट है अभी तक जब से ये पैंडेमिक स्टार्ट हुआ है। और इसी की वजह से यहां पर pakistan के द्वारा बोला गया है कि pakistan भारत एक साथ यहां पर चीजों को तैयार कर सकते हैं कि इस पूरे, अ, जो, जो वेव आया है, जो प्रॉब्लम चल रही है, पैंडेमिक चल रहा है, इसमें किस प्रकार से रिलीफ आइटम्स की मदद की जा सकती है दोनों देशों के द्वारा। और यहां पर आप देख सकते हो imran khan का ट्वीट आया था इसको लेकर, I want to express our solidarity with the people of India as they battle a dangerous wave of covid 19। और सिर्फ वही नहीं, इनके जो, अ, अ, फॉरेन मिनिस्टर हैं शाह महमूद कुरैशी, उन्होंने भी बोला कि as a gesture of solidarity with the people of India in the wake of current wave, Pakistan has officially offered relief of support.
hmm, जबरदस्त,
और मैंने आपको बताया इस तरह की सारी चीजें यहां पर देने का ऑफर किया गया है pakistan के द्वारा। लेकिन मुझे इसमें सबसे अच्छी चीज ये लगी, आप देख पाओगे यहां पर कि पाकिस्तानी जो सिटीजन्स हैं उन्होंने खुद आकर यहां पर आगे बढ़े और ट्विटर के ऊपर ट्रेंड चला दिया। यहां पर आप देख पाओगे बहुत सारे ट्रेंड चल रहे थे, India needs oxygen, Covid 19, इस तरह की बातें यहां पर पाकिस्तानी सिटीजन्स के द्वारा की जा रही थी। सोशल मीडिया पे लगातार गुहार किया जा रहा था कि जो, अ, imran khan की सरकार है वो अपने पॉलिटिकल डिफरेंसेस को साइड रखकर जो मदद कर सकती है वो यहां पर करना चाहिए। और यहां पर आप देखिए एक ट्वीट किया गया है यहां पर ट्विटर हैंडल के द्वारा, heart breaking reality beyond the borders, humans are dying, इस तरह के यहां पर सपोर्ट दिखाए जा रहे हैं।
सही कह रहे हैं।
और भी कई सारे आपको ट्वीट यहां पर देखने को मिलेंगे, get well soon India, Pakistan nation is with you. और यहां पर भी आप देख सकते हो, I request our government to extend the hand, hand to help people of India in this difficult time. और इस प्रकार के आपको सैकड़ों यहां पर जो ट्विटर हैं, हैंडल्स हैं, उनके द्वारा लगातार भारत के लिए सपोर्ट दिया जा रहा था। और इसके अलावा एक और मैं आपको इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं, वहां पर एक फाउंडेशन है, एनजीओ है pakistan के अंदर, ईदी फाउंडेशन, उन्होंने तो यहां पर इनफैक्ट एक लेटर लिख दिया, आप देख पाओगे ये पूरा लेटर लिखा गया उनके चेयरमैन के द्वारा प्राइम मिनिस्टर modi को। और यहां पर उन्होंने क्या रिक्वेस्ट किया कि हमारे कई सारे वॉलंटियर्स भारत के अंदर आकर मदद करना चाहते हैं, 50 एम्बुलेंसेज हम लेकर आएंगे और वॉलंटियर्स लेकर आएंगे और जो भी हमारी मदद हो सकेगी वो हम करने की कोशिश करेंगे। और यहां पर भी आप देख पाओगे, we are very sorry to hear about the exceptionally heavy impact that the pandemic has had on your country. तो इस तरह का पूरा लेटर लिखा गया है, मतलब आप कह सकते हो कि ओवरवेलमिंग तरीके से यहां पर pakistan और उनके जो सिटीजन्स हैं वो भारत के लिए मदद करने के लिए एटलीस्ट कोरोना के मामले में मैं कह सकता हूं कि यहां पर सॉलिडारिटी दिखाई जा रही है। लेकिन क्या हम कह सकते हैं कि ये जो ये जो एक तरह से थोड़ा सा इमोशनल बिल्डअप हुआ है, क्या ये फर्दर एक्सटेंड हो सकता है बाकी मामलों में? क्योंकि रिसेंटली आपने देखा होगा भारत और pakistan में कुछ ना कुछ बातें तो चल रही हैं, चाहे कश्मीर का मुद्दा हो, कुछ चीजों को लेकर जो यूएई है that is United Arab Emirates, वहां पर अभी रिसेंटली आपने देखा होगा कि pakistan की तरफ से शाह महमूद कुरैशी वो गए थे और भारत की तरफ से जो हमारे एस जयशंकर साहब हैं उसी दिन वहीं पर अबू धाबी के अंदर मौजूद थे। और ऑल्दो यहां पर ऑफिशियली कोई बयान नहीं आया है, लेकिन ये क्लियरली इंडिकेट किया जा रहा था कि यहां पर दोनों के बीच में जो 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 प्रॉब्लम्स हैं उसको सुलझाने की कहीं ना कहीं कोशिश की जा रही थी और अबू धाबी इसके अंदर क्लियर तौर पर शामिल हो रहा था। और इसके अलावा एक और यहां पर बात कही जा रही है कि इसी साल के एंड में जो सार्क की समिट है, आपको पता है सार्क की समिट काफी समय से रुकी हुई है, तो सार्क की समिट pakistan के अंदर होने वाली है। तो मे भी ऐसा ऐसा अंदेशा लगाया जा रहा है कि जो प्राइम मिनिस्टर हैं हमारे नरेंद्र modi जी, वो हो सकता है कि pakistan विजिट कर लें इस सार्क के समिट के लिए। तो क्या ये एक ब्रेकिंग पॉइंट है? क्या यहां से हम फर्दर चीजों को फ्यूचर में दोनों देश के बीच में देख सकते हैं? ये तो समय बताएगा। आप क्या क्या सोचना है इसको लेकर जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। लेकिन यहां पर आप फर्दर देख सकते हो और भी कई देश हैं, जैसे कि रशिया हो गया, उन्होंने रेमडेसिविर और oxygen के लिए मदद के लिए कहा है और यह भी कहा है कि अगले पंद्रह दिन के अंदर हम तीन से चार लाख रेमडेसिविर जो जो इंजेक्शन है वो यहां पर प्रोवाइड कर सकते हैं। और इसके अलावा यहां पर कल की ही बात है, सिंगापुर से बताया गया चार क्रायोजेनिक जो ऑक्सीजन टैंकर्स हैं उसको एयरलिफ्ट किया गया है। और जैसा मैंने आपको पहले भी बताया था कि एस जयशंकर साहब ने यहां पर अपील की पूरे विश्व से कि अगर वो असिस्टेंस दे सकते हैं तो डेफिनेटली कर, कर पाएंगे। लेकिन यहां पर एक प्रश्न आता है कि इस समय करंट पॉलिसी क्या है, क्या भारत फॉरेन एड को एक्सेप्ट करता है कि नहीं करता है? क्योंकि पिछले एक दशक से अगर आप देखोगे तो यहां पर भारत एड लेने के बजाय एक तरह का डोनर देश बन गया है। मतलब कि हम यहाँ पर एड कई देशों को लगातार प्रोवाइड करते हैं, जब चाहे इंडियन ओशन के अंदर कोई प्रॉब्लम हो, किसी देश को कोई दिक्कत होती है, डिजास्टर होता है, तो भारत सबसे पहले मदद करने जाता है। और सिर्फ वही नहीं, आप पेंडेमिक के बीच में देखिए कितने सारे देशों को हमने यहाँ पर सबसे पहले मदद करने की कोशिश की है। और एक तरह का टूल हमारे लिए जरिया भी है कि यहाँ पर जो फॉरेन एड के प्रोग्राम्स हैं वो अलग अलग प्रकार से चलाए जाते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ऐसा नहीं है कि हम हम जो फॉरेन एड है उसके ऊपर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा रखे लगा रखे थे। जो सेंट्रल गवर्नमेंट है अगर वो चाहती है तो यहां पर नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के तहत वो फॉरेन एड, एड को जो है वो एक्सेप्ट कर सकती है। क्योंकि अगर आपको याद होगा 2018 में यहाँ पर, अ, जो केरला के अंदर फ्लड आया था तो मिडिल ईस्ट से, यूएई से, अबू धाबी से यहाँ पर फॉरेन एड के लिए बात कही जा रही थी कि डायरेक्टली स्टेट गवर्नमेंट को एड दिया जाएगा, लेकिन यहाँ पर मना कर दिया गया था सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, क्योंकि यहाँ पर संविधान के अकॉर्डिंग ऐसा एक्सपर्ट्स के द्वारा बताया जाता है कि कोई भी बाहर से अगर कोई फंड आ रहा है, किसी भी प्रकार का एड आ रहा है, तो वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ india में जाना चाहिए, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट, यूनियन गवर्नमेंट के अंडर रहता है। तो यहीं से होकर चीजें जो है बाकी राज्यों के अंदर जा सकती हैं। और सिर्फ यही नहीं, अगर आपको याद हो तो पिछले साल की ही बात है, यहां पर जो पीएम केयर फंड वगैरह बनाया गया था उसमें फॉरेन एड को भी शामिल कर लिया गया था। यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा था कि हम फॉरेन एड को भी एक्सेप्ट करेंगे। तो ये पूरा मामला है दोस्तों जो भी अभी चल रहा था। pakistan ने एक तरह से सपोर्ट किया, मैं कहूंगा एक अच्छा जेस्चर है, हो सके तो इसको हमें फॉरवर्ड ले जाना चाहिए और दोनों देश के बीच में जो रिलेशन है वो बेहतर होंगे तो दोनों देश को ही यहां पर फायदा होगा। जाने से पहले यहां पर आपके लिए एक क्वेश्चन लेकर आया हूं, आर्टिकल 51 अगर आपको पता हो तो ये इंटरनेशनल रिलेशन से रिलेट करता है।
सही कह रहे हैं, दोनों को फ़ायदा होगा अगर इन फ्यूचर साथ में सही से चलते।
तो आर्टिकल 51 के अंदर कई सारी चीजें कही गई हैं, मेनली चार चीजें कही गई हैं। यहां पर आपको बताना है कि वो कौन सा चीज नहीं है, मतलब कि आर्टिकल 51 के अंदर यहां पर उन चार में से कौन सी चीजों का मेंशन नहीं किया गया है, ये आपको बताना है। और इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही, अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी आप इसका राइट आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, studyiq ऐप पर जा सकते हैं। I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट टाइम।
सो गाइस, ये वीडियो थी जिसमें ये बात कर रहे हैं कि pakistan और imran khan स्पेशली इस पे बात कर रहे हैं कि हम लोग india की हेल्प करेंगे। अच्छा, ज़रूरी नहीं है कि india अगर कोई किसी कंट्री से नहीं लेता एड और बल्कि india डोनेट करता है लोगों को, और ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा अप्रिशिएट करने वाली है। लेकिन इस वक्त जो सवाल उठता है वो ये उठता है कि ऑक्सीजन की कमी है, india को ऑक्सीजन चाहिए और ये एक ऐसा वक्त है और इस वक्त में हमें अपनी ईगो को, अपनी लड़ाइयों को, अपनी हर चीज़ को साइड पर रख कर हमें उन आम लोगों के बारे में सोचना चाहिए। हमारे वो तमाम लोग अपने प्यारे जो आ, मतलब गरीब फैमिली से स्पेशली जो लोग ताल्लुक़ रखते हैं और वो बहुत ज़्यादा नीडी हैं और उनके पास पैसे नहीं हैं। और आपको पता ही है कि हमारा मसला ये है कि जब प्रॉब्लम ये आती है कि जब ऑक्सीजन वगैरह की, जब किसी चीज़ की डिमांड बढ़ जाती है तो वो चीज़ जो है वो मार्केट से शॉर्ट हो जाती है। तो यही सारी चीज़ें कि सिलेंडर जो है वो अब ऑक्सीजन वाला सिलेंडर जो है वो बिल्कुल गायब हो रहा है मार्केट से, और अगर है अवेलेबल तो वो महंगा होता जा रहा है। तो मैं अभी रिसेंटली पढ़ भी रही थी कि इतना महंगा कर दिया है कि कह रहे हैं कि जो थी ना पंद्रह हज़ार वाला वो अठारह हज़ार का बेच रहे हैं छोटे वाला सिलेंडर, और बड़ा वाला जो है वो आ, मेरे ख्याल से अट्ठारह की जगह वो पच्चीस में बेच रहे हैं, ठीक है। तो खैर इस तरह की सिचुएशन आ गई है, लेकिन लोगों को इस चीज़ का एहसास नहीं होता है कि वो गरीब लोग अफोर्ड कहाँ से करेंगे। तो जहाँ पर ये बात चल रही है कि गवर्नमेंट को हेल्प कर रही है, pakistan ने बात की है, और जो ईदी है, ईदी जो फाउंडेशन है वो एक ऐसी फाउंडेशन है जो गरीब लोगों की हेल्प करती है। ना सिर्फ गरीब की, उनके पास जैसे जो भी लोग आते हैं, जैसे एक्सीडेंट होता है या फिर किसी को भी कहीं पर भी ट्रांसफ़र करना होता है, शिफ्ट करना होता है, मतलब वो बहुत अच्छी फाउंडेशन है, किसी से कुछ नहीं लेती, आ, काम करती है लोगों के लिए, लोगों की भलाई के लिए। आ, मतलब ये काफ़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है इन pakistan, और हम सबको मतलब कि हम सब इनको सपोर्ट करते हैं ईदी को। और इनकी तरफ से जो ये एक जेस्टर आया है और इन्होंने एक लेटर लिख कर सेंड किया है modi जी को, तो ये चीज़ मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा कि एटलीस्ट pakistan में भले जितना भी लड़ाई हो रही हो ना, तो भले कुछ भी हो जाए, लेकिन pakistan हमेशा और india और pakistan का ताल्लुक हमेशा ऐसे स्ट्रॉन्ग रहेगा। दरारें आएंगी, बहुत कुछ होगा, लेकिन मामलात ऐसे ही चलते रहेंगे, कभी ख़त्म नहीं होंगी इनकी ये रिश्ता। क्योंकि एक जब कहते हैं ना एक घर में रहकर फिर जुदा हो जाते हैं, दिल दूर दूर नहीं होते, बस फासले आ जाते हैं। तो खैर मेरा कहने का मतलब यही है कि आ, अगर india को कुछ भी दर्द होता है या उनको तकलीफ़ होती है या उनको कोई परेशानी आती है, तो उस वक्त साथ देना ही सबसे बड़ी बात है। और ना सिर्फ india बल्कि कोई भी कंट्री हो, उसको हेल्प करना आ, हर किसी का फ़र्ज़ बनता है, अपने सारे दुख और मतलब लड़ाइयाँ और ये झगड़े छोड़कर, क्योंकि ह्यूमैनिटी हमेशा फर्स्ट आती है, इससे आगे बढ़कर कोई चीज़ नहीं होती मेरी नज़र में। और जहाँ तक इंडियन गवर्नमेंट है, मुझे लगता है कि उनको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, उनको हेल्प करनी चाहिए अपनी आम आवाम की। और जैसे कि मैं सोनू सूद का भी देख रही थी कि उन्होंने भी काफ़ी वो हेल्प कर रहे हैं oxygen के सिलेंडर्स वगैरह ट्रांसफ़र करने में यहाँ से वहाँ बाय एयर। और उनका इंटरव्यू भी देखा तो उन्होंने कहा था कुछ भी चाहिए हो आप मुझे बताएं ये वो। और और भी बहुत सारे बड़े बड़े जो कंपनीज़ के लोग हैं वो लोग भी हेल्प कर रहे हैं। लेकिन वही बात है, इस वक्त जितनी मदद मिल सके उतना ही कम है, तो सब लोगों को चाहिए कि वो हेल्प करें। मैं तो imran khan के इस मतलब फ़ैसले से भी बहुत खुश हुई कि उन्होंने ये फ़ैसला लिया है और modi जी को इस पर मतलब कि मिल बांट कर इस वक्त चलना चाहिए।
दोनों कंट्रीज़ के प्राइम मिनिस्टर को, ताकि इस वक्त जो मामलात हैं वो सॉर्ट आउट हो हो सकें और कुछ ना कुछ ऐसा हो सके कि जिससे ये जो मासूम लोग हैं, ये जो रोड पर जिस तरह से बैठे हुए हैं, हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा। अगर हम आ, india के वो लोग हैं, हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा, pakistan के होंगे तो भी हमें अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि एक अटैचमेंट है दिल से। हम नहीं चाहते कि इन लोगों को इस तरह से हम लोग देखें। तो सीरियसली दुख हुआ बहुत ज़्यादा कि यार ऐसा नहीं होना चाहिए, और अगर हो रहा है, खैर ये तो नेचुरली है, कुदरत की तरफ से ऐसा है, हम इसको कंट्रोल तो नहीं कर सकते, लेकिन हम ख्याल कर सकते हैं, एहतियात कर सकते हैं। और अगर कोई हमें आसपास के लोग हेल्प कर रहे हैं, जैसे सिंगापुर कर रहा है, सिंगापुर के अलावा और भी बहुत सारी डिफरेंट कंट्रीज़ कर रही हैं, और उसमें अगर pakistan भी करता है तो इसमें कोई pakistan एहसान नहीं कर रहा किसी पर, और कोई भी कंट्री किसी पे एहसान नहीं कर रही india पर कि india पे एहसान होगा, बल्कि india भी जब ज़रूरत पड़ती है india भी मदद करता है। तो यही है कि मिल बांट कर ही रहना चाहिए और एक दूसरे की हेल्प करनी चाहिए। और ये आने वाले वक्त में ये मैं तो चाहती हूँ कि ये नफ़रतें ख़त्म हो जाएं, प्यार हो, मोहब्बत हो। जैसे हम आउट ऑफ कंट्री में एक दूसरे से इतना प्यार मोहब्बत से रहते हैं, तो हम फिर आ, वैसे क्यों नहीं रह सकते? हम यहाँ पर आउट ऑफ कंट्री में इतना खुश रहते हैं, मिलजुल कर रहते हैं, बातें करते हैं। सो, खैर गाइस, ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप कि आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और अपना अपना प्रीशियस ओपिनियन ज़रूर मुझसे शेयर कीजिएगा, मुझे अच्छा लगेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye.